हेलो दोस्तों स्वागत है आपका चैनल HSA Safety Guide में आज हम बात करेंगे स्वाइल प्लेट की साइज कितना होता है बेस प्लेट की साइज इतने होते हैं टॉप रिल की हाइट कितना होते हैं मीड रिल की हाइट कितने होते हैं त्वू बोट का साइज कितना होता है आए देखते हैं स्वोयल प्लेट की क्या साइज है स्वेल प्लेट का 300 mm x 600 mm by 6mm thickness होता है तोइफ प्लेट को इसलिए हूत करते हैं जो स्काफ होल्डिंग का लेबल जो होता है वोसे ही रहता है और इसको बेस प्लेट के नीचे लगाये जाता है आईए अब बेस प्लेट की साईज देख लेते हैं बेस प्लेट का जो साइज होता है 1.500mm by 1.500mm by 6mm thickness होता है base plate scarf holding को support का काम करता है जो नीचे नहीं दबने देता है चलिए अब top rail, mid rail और true boat की height देख लेते हैं कितना होता है top rail का जो height होता है 900 mm से 1200 mm होता है और mid rail का जो height होता है ये 4500 mm होता है true boat का जो size होता है ये 100 mm से 1500 mm तक होता है दोस्तों इस वीडियो के माधियन से आपको पता चल गया होगा कि soil plate के size के दना होता है base plate के size के दना होता है और scarf holding के platform के size के दना होता है अगर आपको scarf holding के बारे में जामना है तो मैं वीडियो उसका पहले बना रखा हूँ आपको जाके देख सकते हैं कुमें लिंक इसमें डिस्क्रिप्शन में डालोगा थैंक यू धनीवाद कर दो जाए हूँ